नमस्कार दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिंड यानी कोई एक वस्तु जल में चार डिग्री सेंटीग्रेड पर तैरती है, यदि तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो तो वह पिंड क्या हो जाएगा? अर्थात चार डिग्री सेंटीग्रेड तापमान से अगर जल का तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक कर दिया जाए तो क्या होगा? पिंड पूर्णतः डूब जाएगा, पिंड मुक्त रूप में तैरता रहेगा और उसका कुछ और भाग जलमग्न हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा ऑप्शन है, उसकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो आपको पता है कि जल चार डिग्री टेम्परेचर पर जल का घनत्व सबसे अधिक होता है, जिसके कारण कोई पिंड उस जल में तैरता है। जब टेम्परेचर बढ़ा दिया जाता है तो घनत्व कम होता है, जिसके कारण जल का घनत्व कम होने के कारण वस्तु कुछ भाग और डूब जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चंद्रमा के प्रकाश को धरती पर पहुँचने में कितना समय लगता है? आपको बताना है, एक पॉइंट तीन सेकंड, बारह पॉइंट पाँच सेकंड, एक मिनट और बावन सेकंड। आपको पता है कि चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है और वहीं प्रकाश की चाल कितनी है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। अगर इससे निकालें, डिवाइड करें तो एक पॉइंट टू एट सेकंड यानी एक पॉइंट तीन सेकंड टाइम लगता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोड या रेल परिपथ पर वक्रों का झुकाव क्या प्रदान करने के लिए दिया जाता है? जो रोड होते हैं या रेल की जो पटरियाँ होती है उनके घुमाव को झुकाव क्यों दिया जाता है? ए ऑप्शन अभिकेंद्रीय बल, बी ऑप्शन उपकेंद्रीय बल, सी ऑप्शन अपकेंद्रीय बल और डी ऑप्शन कोणीय वेग। तो इसका राइट आंसर है ए, अभिकेंद्रीय बल। कोई भी रोड हो उनको वाहन वाहनों को आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए उनमें झुकाव दिया जाता है, जिसके कारण रो जिसके कारण जो वाहन होता है वो रोड से गिरता नहीं, पर पथ पर ही चलता रहता है। इसके कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जिस प्रकार पहाड़ों पर घुमावदार सड़कें बनाई जाती है या सर्कस में मौत के कुएँ को भी आप उदाहरण देख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब दूध को बिलोया जाता है तो उसमें से मलाई अलग हो जाती है, यह किसके कारण होता है? ए ऑप्शन है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण और बी ऑप्शन है अभिकेंद्रीय बल के कारण और सी ऑप्शन है अपकेंद्रीय बल के कारण। आपको मैं एक बात बताता हूँ, अगर कोई चीज़ दूसरी से अलग होती है वो अपकेंद्रीय बल के कारण होता है, और इसी प्रकार दूध से मलाई निकलना या घी निकलना अपकेंद्रीय बल के कारण होता है। और इसी प्रकार जो कपड़े धोते हैं हम, उससे मैल का अलग होना वो भी अपकेंद्रीय बल के कारण होता है। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाइग्रोमीटर का उपयोग क्या मापने में किया जाता है? हमने पहले भी जिक्र किया है, जो हाइड्रो एक होता है हाइग्रोमीटर और एक होता है हाइड्रो, जिसमें हाई अगर हाइग्रो है वो जल की आर्द्रता मापने के लिए होता है और जल की घनत्व मापने के लिए क्या होता है, वो हाइड्रोमीटर होता है। इसमें लिखा हुआ है हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर एक ऐसे यंत्र होता है जिससे जल की अपेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। और इसी प्रकार हाइड्रोमीटर क्या होता है, जिससे किसी भी द्रव्य की अपेक्षित घनत्व मापा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के किस भाग पर जी का मान सबसे अधिक होता है? आपको याद रखना है पृथ्वी का जो अक्ष है उस पर जी का मान शून्य होता है और जो पृथ्वी का जो ध्रुव होता है उस पर जी का मान अधिकतम यानी नौ पॉइंट आठ होता है। आप इससे कैसे सॉल्यूशन सोल्व करेंगे कि जो भूमध्य रेखा है उस पर न्यूनतम और जो ध्रुव होता है उस पर अधिकतम होता है। ये दिया हुआ है हमने, ये अक्ष है पृथ्वी का और ये ध्रुव है, तो ध्रुव पर सबसे ज़्यादा हो जाता है और जो अक्ष होता है उस पर सबसे कम होता है, मतलब शून्य के बराबर होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कारण से वर्षा की बूंदें गोलीय आकार की होती हैं? ये हमने पहले भी जिक्र किया है, ये HSSC के ऑप्शन रिकॉर्डर में आया है कि जो बूंदें गोल क्यों होती है। ए ऑप्शन है केशिकात्व के कारण, बी ऑप्शन है गुरुत्व के कारण, और सी ऑप्शन है पृष्ठीय तनाव के कारण, और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है, पृष्ठीय तनाव के कारण जो वर्षा की बूंदें हैं वो गोल होती हैं। नेक्स्ट क्या होता है क्वेश्चन, पल्सर क्या होते हैं? पृथ्वी की ओर आ जा रहे तारे, पृथ्वी से दूर जा रहे तारे, तेजी से घूमने वाले न्यूट्रॉन तारे, उच्च तापमान वाले तारे। तो जो पल्सर क्या होते हैं, पल्सर तेजी से घूमने वाले न्यूट्रॉन तारे होते हैं। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी। और जो पल्सर है इसकी फुल फॉर्म है पल्स पल्स क्वासर, अत्यधिक चुंबकीय होता है, बहुत तेज घूर्णन करने वाले न्यूट्रॉन तारे होते हैं जो विद्युत चुंबकीय विकिरण उत्पन्न करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो फ्रिक्शन कोण और रिपोज कोण निम्नलिखित में से किस रूप में होते हैं? जो फ्रिक्शन कोण है और जो रिपोज रिपोज कोण होते हैं, ये दोनों समान होते हैं। मतलब फ्रिक्शन कोण जितना होगा उतना ही रिपोज कोण होगा, तो इसलिए राइट आंसर क्या आएगा? ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का घनत्व सबसे कम होता है? स्वच्छ जल का, नमकीन जल का, और हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है पेट्रोल का, और डी हमारा मरकरी का। तो सबसे कम घनत्व होता है पेट्रोल का, क्योंकि जो ऊपर हमने बताया कि मरकरी का सबसे ज़्यादा घनत्व होता है और सबसे कम पेट्रोल का होता है। इसी कारण है कि पेट्रोल पानी से ऊपर तैरता है। स्वच्छ जल का घनत्व नमकीन जल के घनत्व की अपेक्षा कम होता है, अर्थात नमक डालने से घनत्व बढ़ जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> किस प्रक्रिया से लालटेन या लैंप की बत्ती से तेल ऊपर चढ़ता है? बलाघपूर्ण से, केशिकात्व से, पृष्ठीय तनाव से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है केशिकत्व से। कोई भी चीज़, चाहे वो तेल हो गया चाहे वो घी हो गया, वो केशिकत्व के कारण ऊपर चढ़ता है। अगर हम सॉल्यूशन देखें, किसी परख किसी पतली परख नली में द्रव्य का ऊपर या नीचे होना केशिकत्व कहलाता है। लालटेन या लैंप में रखी हुई रुई की बत्ती एक परख नली की तरह कार्य करती है, जिसमें तेल ऊपर चढ़ता रहता है। इसी प्रकार कुछ उदाहरण हैं, जिस प्रकार फाउंटेन पेन, ब्लोटिंग पेपर, पौधों में पानी का जड़ से पत्तों तक पहुंचना भी केशिकत्व के कारण होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संहति और ऊर्जा के बीच किसने संबंध स्थापित किया? जो संहति होती है और ऊर्जा होती है, उनके बीच में संबंध किस वैज्ञानिक ने स्थापित किया? प्लांक ने, आइंस्टीन ने, डाल्टन ने और रदरफोर्ड ने। ये आइंस्टीन ने संबंध स्थापित किया। अल्बर्ट आइंस्टीन ने द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच संबंध स्थापित किया। उन्होंने बताया जो एनर्जी है वो है एम सी का स्क्वायर, जहाँ एम द्रव्यमान है और सी क्या है, प्रकाश का वेग है। और इसी प्रकार प्लांक ने फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव और डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत और रदरफोर्ड ने प्रोटॉन और परमाणु नाभिक की खोज की।
इसी प्रकार हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनडुब्बी के अंदर से समुद्र की सतह या भूमि के दृश्य देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? A peri periscope, B sextant, C stereoscope, D telescope. इसका राइट आंसर है ए, जो पनडुब्बी के अंदर से समुद्र की सतह और भूमि के दृश्य देखने के लिए पेरिस्कोप का प्रयोग किया जाता है। और जो सेक्सटेंट है वो दोहरा परावर्तनीय यंत्र है जो दो दृश्य दर्शनीय वस्तुओं के बीच कोणीय दूरी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार स्टीरियोस्कोप क्या है? एक ऑप्टिकल उपकरण है। और टेलीस्कोप क्या है? खगोलीय पिंडों को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र में ज्वार और भाटे का क्या कारण है? चंद्रमा का आकर्षण, बी सूर्य का, सी दोनों का, डी और सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण के बीच का विशेषक। आपको याद रखना है, समुद्र में ज्वार भाटा चंद्रमा और सूर्य के आकर्षण के कारण आता है। धरती पर स्थित सागर के जल के स्तर का सामान्य स्तर से ऊपर उठना ज्वार और नीचे गिरना भाटा कहलाता है। अर्थात समुद्र का जल ऊपर उठता है तो उसको ज्वार कहते हैं और जब समुद्र का जल नीचे गिरता है उसको भाटा कहते हैं। वास्तव में ज्वार और भाटा की घटना केवल सागरों में ही नहीं होती, अपितु उन सभी वस्तुओं पर लागू होती है जिन पर समय और स्थान के साथ परिवर्तनशील गुरुत्व बल लगता है। उदाहरण के लिए ठोस जमीन पर भी ज्वार और भाटा का सिद्धांत लागू होता है। नेक्स्ट हमारा सौर परिवार में निम्न में, में से कौन सा ग्रह सूर्य से अधिकतम दूरी पर है? यूरेनस, शनि, वरुण और गुरु। आपको पता है कि जो वरुण है नेपच्यून वो सबसे अधिक दूरी पर है। पहले 2006 से पहले प्लेटो होता था जिसको 2006 में ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया है। अब वरुण सबसे अधिक दूर स्थित है और बुध सबसे कम दूर दूरी पर स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम दूरी के अनुसार देखें ग्रहों को सजाएँ तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण जिसको यूरेनस भी कहते हैं और हरा ग्रह भी कहते हैं, वरुण जिसको हम नेपच्यून भी कहते हैं। ये हमारा क्रम है। निम्न में से कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक है?
ध्रुव, अल्फा सेंचुरी, सूर्य और सीरीज़। आपको याद रखना है जो सूर्य है वो सबसे नज़दीक तारा है और सूर्य पृथ्वी से पंद्रह लाख करोड़ किलोमीटर दूर है और दूसरा तारा अल्फा सेंचुरी है। आप इसको भी याद रख सकते हैं। सूर्य पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा है, दूसरा निकटतम तारा अल्फा सेंचुरी है। वास्तव में अल्फा सेंचुरी एक तारामंडल है जिसमें तीन तारे हैं। अल्फा सेंचुरी में कितने तारे हैं? तीन तारे हैं। सूर्य का निकटतम पड़ोसी प्रोक्सिमा सेंचुरी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी भी तारे को की दूरी मापने के लिए कौन सी सबसे अधिक उचित इकाई है? ए कुलाम, बी प्रकाश वर्ष, सी नॉटिकल माइल और डी एम्पियर। आपको याद रखना है जो प्रकाश वर्ष है वो दूरी मापने की इकाई है, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? प्रकाश वर्ष। और कुलाम क्या है? आवेश मापने की इकाई है। और एम्पियर का है विद्युत धारा मापने की इकाई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, दो सरल पेंडुलम समान अवधि पर कंपन करते हैं, इसका उचित कारण कौन सा है? आप इन कारणों को पढ़ सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? उनकी लंबाई बराबर है एवं उनकी, उनके निलंबित कणों का द्रव्यमान समान है। बी ऑप्शन है उनकी लंबाई बराबर है और उनके निलंबित कणों का द्रव्यमान समान होना आवश्यक नहीं है। सी उनकी लंबाई अलग है किंतु उनके निलंबित कणों का द्रव्यमान समान है। डी निलंबित कणों का द्रव्यमान अवश्य ही पेंडुलम की लंबाई के विपरीत अनुपात पर होगा। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी, उनकी लंबाई बराबर है किंतु उनके निलंबित कणों का द्रव्यमान समान होना आवश्यक नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पानी के गिलास में तैर रहा बर्फ का टुकड़ा जब पूरी तरह पिघल जाएगा तब पानी का स्तर बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा, कहा नहीं जा सकता। तो आपको याद रखना है कि बर्फ का पिघल, बर्फ पिघल जाती है तब भी पानी के गिलास का स्तर उतना ही रहेगा, जल का स्तर समान रहेगा क्योंकि बर्फ का नौवां हिस्सा भाग जल में पहले से ही डूबा होता है, इसलिए जब बर्फ पिघलती है तब जल स्तर समान रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? ए न्यूटन ने, बी जॉन हेडली ने, सी कोपरनिकस ने, डी गैलीलियो ने। आपको याद रखना सौर प्रणाली की खोज गैलीलियो ने की थी। गैलीलियो एक इतालवी दार्शनिक था जिसने सौर प्रणाली की खोज की थी।
और कोपरनिकस एक पोलैंड का वैज्ञानिक था और इसने ही बताया था कि सूर्य केंद्र में है और बाकी ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके कारण द्रव की मुक्त सतह एक सीट की तरह व्यवहार करती है तथा कम से कम संभव क्षेत्रफल में संकुचित होने की प्रवृत्ति रखती है? आसंजन बल, घर्षण बल, अपकेंद्रीय बल, संसंजन बल। तो इसका राइट आंसर है संसंजन बल, जिसको हम कोहेशन फोर्स भी कहते हैं, जो समान समान एक ही द्रव्य, एक ही गुण वाले अणुओं के बीच लगता है। एक ही द्रव्य के विभिन्न अणुओं के बीच लगने वाले बल को क्या कहते हैं? सहसंजन बल कहते हैं। और जो पृष्ठीय तनाव सहसंजन बल के कारण ही होता है, जब केशिकात्व सहसंजन और आसंजन दोनों के कारण ही होता है। जबकि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव सभी दिशाओं में बराबर मात्रा में दबाव प्रसारित करते हैं। द्रव होता है जो किसी बर्तन में डाला जाता है तो वह द्रव सभी दीवारों पर बराबर मात्रा में दबाव डालता है। यह नियम क्या है? बॉयल का नियम, पास्कल का नियम, आर्किमिडीज का नियम और इनमें से कोई नहीं। आपको याद रखना है कि पास्कल का नियम कहता है कि कोई द्रव सभी दिशाओं में बराबर दबाव डालता है। और जो बॉयल का नियम होता है ये गैसों के विषय में होता है, और जबकि जो आर्किमिडीज का सिद्धांत है वो उत्प्लावकता के विषय में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बार किसकी इकाई है? ऊष्मा की, तापक्रम की, धारा की और वायुमंडलीय दाब की। ये पीजीटी में आया था। जो बार है वो दाब की इकाई है। ऊष्मा की इकाई जूल होती है और तापक्रम की इकाई एम्पियर होती है और सेल्सियस, तापक्रम की इकाई सेल्सियस होती है और विद्युत धारा की जो इकाई है वो एम्पियर होती है। ये आपको तीनों इकाई याद रखनी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत सी अल्पसमय अंतराल को शुद्धता से मापा जाता है। पर्ल्स के द्वारा, क्वार्ट्ज घड़ियों द्वारा, प्रमाणिक घड़ियों द्वारा, श्वेत वामन द्वारा। जो समय की जो अत्यंत कम मात्रा में जो शुद्धता है उसको मापने के लिए परमाणविक घड़ियों का प्रयोग करते हैं। इसका राइट आंसर है सी। जो क्वार्ट्ज का प्रयोग साधारण घड़ियों में किया जाता है, जो हम आम इंसान या आम लोग घड़ी यूज करते हैं उसमें क्वार्ट्ज का प्रयोग किया जाता है। लेकिन जो परमाणविक प्रमाणिक घड़ी है इसका प्रयोग वैज्ञानिक शोध में किया जाता है।
बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष में सुदूर गैलेक्सियों का दृश्य अवलोकन करने हेतु टेलीस्कोप प्राथमिक रूप से स्थापित किया जाता है। नेक्स्ट दोबारा क्वेश्चन देखें, अंतरिक्ष में सुदूर गैलेक्सियों का दृश्यावलोकन करने हेतु टेलीस्कोप प्राथमिक रूप से स्थापित किया जाता है अवलोकन दृश्य को निकट लाने के लिए, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रकाश अथवा अन्य विकिरणों के अवशोषण से बचने के लिए, पृथ्वी के आबादी वाले क्षेत्रों से प्रकाश के प्रदूषण से बचने के लिए। डी ऑप्शन, पृथ्वी के गति के विरुद्ध टेलीस्कोप को परिचालित करने से बचने के लिए। तो राइट आंसर है पृथ्वी के वायुमंडल में प्रकाश और अन्य विकिरणों के अवशोषण से बचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जब दूध से मलाई अलग की जाती है तो उसे क्या होता है? दूध का घनत्व बढ़ता है, दूध का घनत्व कम होता है, दूध का घनत्व अपरिवर्तित हो जाता है और दूध का घनत्व अधिक गाढ़ा हो जाता है। तो इससे आपको पता है कि दूध का घनत्व बढ़ जाता है। दूध का घनत्व तीन चीज़ों पर निर्भर करता है, जल, मलाई और सॉलिड नॉन फैट पर। इन तीनों में मलाई का घनत्व सबसे कम होता है, इसलिए जब मलाई का घनत्व अलग कर दिया जाता है तो दूध का घनत्व बढ़ जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़कों या रेलवे ट्रैक के वक्रों पर ढलान दी जाती है, यह क्यों दी जाती है? गुरुत्वीय बल प्रदान करने के लिए, कोणीय वेग प्रदान करने के लिए, अभिकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए और अपकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए। तो इसका राइट आंसर है अभिकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए। सड़कों और रेलों पर जो ढलान दी जाती है वो अभिकेंद्रीय बल प्रदान करने के लिए की दी जाती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतल पर मौसम और गुब्बारा पूर्णतया फूला हुआ नहीं होता, क्योंकि यदि गुब्बारा पूरी तरह फूला हुआ होता हो तो आंधी में स्थायी नहीं रहेगा। गुब्बारे के भीतर की वायु ऊपर उठने के साथ फैलने लगेगी तो यह फट सकता है। सी ऑप्शन, यदि इसको पूरी तरह फैलाया जाए तो यह बाहरी दबाव सहन नहीं कर सकता। आपको पता है जैसे गुब्बारा ऊपर जाता है तो वायु का आयतन कम हो जाता है, वायुमंडल की वायु का आयतन, इसी कारण जो गुब्बारे के अंदर की वायु है वो बाहर आने लगती है, जिसके कारण गुब्बारे को कुछ खाली छोड़ा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? बी।
अंग्रेज भौतिक वैज्ञानिक जॉन रेफरी जेफरी को सर्वप्रथम मौसम गुब्बारे के प्रयोग का श्रेय प्राप्त हुआ था। इस गुब्बारे में या तो हाइड्रोजन भरी जाती है या हीलियम भरी जाती है। क्यों? क्योंकि एक तो वायु से हल्की होती है। नेक्स्ट, दूध के घनत्व को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर और आर्द्रता मापी का प्रयोग किया जाता है। तो दूध के घनत्व मापने के लिए लैक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है और अपेक्षित घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। वायु दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी का घनत्व क्रोसिन के घनत्व से अधिक है, यदि दोनों को मिलाया जाए तो क्या होगा? यदि पानी में केरोसिन मिलाया जाता है तो केरोसिन पानी पर तैरता है, पानी केरोसिन पर तैरता है, पानी में केरोसिन घुल जाता है और वे समान रूप से मिल जाते हैं। तो आपको पता है कि केरोसिन तेल है तो वो पानी के ऊपर तैरता है। केरोसिन, पेट्रोल इत्यादि इनका जो घनत्व है वो कम होता है और तेलीय प्रकृति होती है, जिसके कारण ये पानी पर तैरते रहते हैं। नेक्स्ट हमारा कैल्शियम जल की सतह पर तैरता है, क्योंकि कैल्शियम जल से हल्का है। कैल्शियम के सतह पर हाइड्रोजन के बुलबुले चिपकने लगते हैं। कैल्शियम एक रंध्र में धातु है। कैल्शियम का द्रव्यमान कम है तो कैल्शियम क्या है, जल से हल्का होता है। पानी का घनत्व कितना होता है? एक ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर, पाँच ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर, दो ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर। आपको याद रखना है पानी का घनत्व एक ग्राम पर क्यूब सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट हमारा दाब की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? न्यूटन, किलोकैलोरी, पास्कल और जूल। आपको याद रखना दाब की मानक इकाई पास्कल है, जो अंतर्राष्ट्रीय इकाई भी इसको माना जाता है। न्यूटन बल की पास्कल इकाई है, ओ अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। जूल कार्य और ऊर्जा की, और किलोकैलोरी ऊष्मा की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से ऊर्जा के एक अनवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। अनवीकरणीय होता है जिसको दोबारा नहीं बनाया जा सकता। वृक्ष, कोयला, हवा और जल। इसमें कोयला एक ऐसा अनवीकरणीय स्रोत है। नवीकरणीय स्रोत वे होते हैं जिन ऊर्जा स्रोतों को रिसाइकल किया जा सकता है, जैसे जल, हवा। और अनवीकरणीय स्रोत ऐसे होते हैं जिन ऊर्जा स्रोतों की समाप्ति पर फिर से प्राप्त करने में हजारों वर्ष लग जाते हैं, जिस प्रकार कोयला।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जल का क्वथनांक कितना होता है जिस पर जल उबलता है? बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेंटीग्रेड है और जल का जमनांक होता है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, न्यूटन के गति संबंधी किस नियम में कहा गया है कि प्रत्येक क्रिया पर एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है? आपको पता है कि प्रथम नियम जड़त्व का नियम है और तृतीय नियम एक ऐसा नियम होता है जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक क्रिया पर एक समान और विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जिस प्रकार हम तैरना कहते हैं, पानी को पीछे छोड़ते हैं, धकेलते हैं और हम आगे तैरते हैं। इसी प्रकार हम चलते हैं, ज़मीन को पीछे धकेलते हैं और हम उसी गति में आगे चलते हैं और रॉकेट का नोदन भी इसी का उदाहरण है। निम्न में से कौन ऊर्जा का एक प्राकृतिक स्रोत नहीं है? Solar cell, biogas, hydro power और बैटरी। आपको याद रखना है कि जो बैटरी है वो प्राकृतिक स्रोत नहीं है, क्योंकि हाइड्रो पावर में क्या है, हम जल से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, सोलर सेल में हम सूर्य से, बायोगैस में हम। नेक्स्ट हमारा इसका इसका अर्थ है बैटरी एक ऐसी चीज़ है जो हमें कृत्रिम रूप से ऊर्जा प्रदान करती है। नेक्स्ट, कतरनी तनाव को किसमें मापा जाता है? ए रेडियन, ए पास्कल में, बी रेडियन में, सी डिग्री और डी कैंडेला। तो आपको याद रखना है जो कतरनी तनाव है वो रेडियन में मापा जाता है। पास्कल दाब के लिए, डिग्री कोण के लिए, कंडेला ज्योति फ्लक्स के लिए मापक होती है। निम्न में से कौन सी एक अदिश राशि का उदाहरण है? आयतन, बल, त्वरण और वेग। हमने पहले भी जिक्र किया है, बल, फोर्स, त्वरण, एक्सेलरेशन, वेग, वेलोसिटी सदिश राशि है और वहीं द्रव्यमान और आयतन अदिश राशि है। इस अदिश राशि में मात्र परिणाम होता है और सदिश में परिमाण और परिणाम और दिशा दोनों होती हैं। नेक्स्ट, तड़ित किसका उदाहरण है? गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, चुंबकीय ऊर्जा और विद्युत स्थैतिक ऊर्जा। तो आपको याद रखना है तड़ित विद्युत स्थैतिक ऊर्जा का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित किस प्रकार की गति ऋजुरेखीय प्रकार की गति का उदाहरण है? एक कैरम बोर्ड पर स्ट्राइक की चाल, एक गेंद का उछलना, एक लट्टू का घूमना, हिंडोले की चाल।
तो एक गेंद की, गेंद का उछलना ऋजुरेखीय प्रकार का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की बाह्यतम परत क्या कहलाती है? वर्णमंडल, फोटोस्फीयर, कोरोना और स्थल मंडल। जो सूर्य की जो बाह्यतम परत होती है वो कोरोना कहलाती है। क्या कहलाती है? कोरोना कहलाती है। वर्णमंडल सूर्य में उत्क्रमण मंडल से 11,200 किलोमीटर तक फैला भाग है। फोटोस्फीयर केंद्र को घेरने वाला भाग है। स्थल मंडल प्राकृतिक उपग्रह का पथरीला भाग होता है। जो इसका मतलब क्या है, सूर्य की जो बाहरी परत है वो कोरोना होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षयकारी बल है? ए विद्युत स्थैतिक बल, बी चुंबकीय बल, सी गुरुत्वाकर्षण और डी घर्षण बल। तो आपको याद रखना है जो घर्षण बल है वो अक्षयकारी बल होता है, इसको विरोधी बल या अक्षयकारी बल भी कहा जाता है। नेक्स्ट, पृथ्वी को कोई धूमकेतु और क्षुद्र ग्रहों से बचाने के लिए पृथ्वी को रक्षक कौन है? मंगल, शनि, यूरेनस और बृहस्पति। तो बृहस्पति को पृथ्वी का रक्षक कहा जाता है। बृहस्पति धूमकेतु और क्षुद्र ग्रहों से पृथ्वी की रक्षा करता है। शुक्र ग्रह को पृथ्वी पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है। मंगल को धरती पुत्र कहा जाता है। पृथ्वी की जुड़वा बहन किसको कहा जाता है? शुक्र को। और धरती पुत्र किसको कहा जाता है? मंगल को कहा जाता है। नेक्स्ट, पवन की गति मापने के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल होता है? हमने पहले भी किया है, पवन की गति मापने के लिए एनीमोमीटर का प्रयोग होता है। बैरोमीटर द्वारा वायुदाब, हाइड्रोमीटर द्वारा जल घनत्व और हाई हाइग्रोमीटर द्वारा अपेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। नेक्स्ट, प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है? A option, B option, C और डी। आप देख सकते हैं कि प्रकाश वर्ष होता है नौ पॉइंट पाँच गुणा दस की पावर बारह किलोमीटर के बराबर होता है। एक प्रकाश वर्ष द्वारा, प्रकाश वर्ष क्या होता है? वो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में जो तय की गई दूरी वो एक प्रकाश वर्ष कहलाता है। प्रकाश की निर्वात में चाल तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है और एक वर्ष में सेकंड हम अगर कैलकुलेट करेंगे तो एक प्रकाश वर्ष होता है नौ पॉइंट पाँच दस की पावर बारह किलोमीटर। सूर्य एक तारा है, सूर्य क्या है? एक तारा है। हमारा फिफ्टी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? यूरेनस, बृहस्पति, वरुण और शुक्र। तो शुक्र का बुध और शुक्र ऐसे ग्रह हैं जिनका कोई उपग्रह नहीं है, मात्र दो ही ऐसे उपग्रह हैं। पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है और मंगल के दो उपग्रह हैं, फाबोस और डिमोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बर्फ जल से भरे कटोरे को ठीक शून्य डिग्री सेल्सियस पर रखने पर उसमें क्या परिवर्तन होगा? अगर एक बर्फ और एक जल से भरे कटोरे को दोनों को शून्य डिग्री पर रखते हैं तो उसमें क्या परिवर्तन होगा? सारा बर्फ पिघल जाएगा, सारा जल बर्फ में बदल जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा, केवल थोड़ा सा बर्फ पिघलेगा। आपको याद रखना है कि अगर एक बर्फ के टुकड़े को और एक पानी के कटोरे को अगर शून्य टेम्परेचर पर रखेंगे तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पत्थर को ऊर्ध्वाधर ऊपर उठाने की अपेक्षा एक ढलान सड़क पर लुढ़काना आसान होता है, क्यों? एक तो घर्षण कम हो जाता है और दूसरा इससे क्या हो जाता है, पत्थर लुढ़काने के लिए किया गया कार्य उसे उठाने की अपेक्षा कम होता है, इसके कारण घर्षण कम होता है और वो कार्य आसान होता है। नेक्स्ट, ग्रह टिमटिमाते नहीं, क्यों? क्योंकि उनका अपना कोई प्रकाश नहीं होता, क्योंकि ये पृथ्वी ये पृथ्वी के करीब है, इनके कारण प्रकाश का अधिकांश भाग हमें प्राप्त हो जाता है, जिसके फलस्वरूप प्रकाश उत्सर्जन का मामूली सा परिवर्तन होता है, दो जो ध्यान देने योग्य नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? डी। तो ग्रह हमें टिमटिमाते हुए क्यों नहीं दिखाई देते? इसका राइट आंसर क्या है? डी। ये अधिक पृथ्वी के करीब हैं, जिसके कारण हमें इनका अधिकतम प्रकाश प्राप्त प्राप्त हो जाता है और हमें उत्सर्जन कम होता है। धन्यवाद दोस्तों। अब नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। धन्यवाद।